आपको बताते हैं अगली खबर। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने राज्य सूखा राहत और बाढ़ नियंत्रण बोर्ड के साथ बैठक की। बैठक के बारे में जानकारी देते हुए मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि बैठक में 320 योजनाओं को रखा गया था जिन्हें मंजूरी दी गई है। साथ ही मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि इन सभी योजनाओं पर 494 करोड़ रुपए खर्च होंगे। इस बार विशेष तौर पर ध्यान रखा गया है कि बाढ़ का पानी जो ड्रेन आउट करते थे उसको रीयूज कैसे किया जा सकता है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि जिन जिलों में भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, दादरी में पानी की कमी है वहां पर उस पानी का इस्तेमाल किया जा सके, इसके लिए 221 करोड़ रुपए की योजना बनाई गई है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि पहले साल में एक बार बोर्ड की बैठक होती थी, पिछले 4 साल से बाढ़ नियंत्रण बोर्ड की 2 बैठकें करते हैं और पहली बैठक जनवरी में, दूसरी मई में होती है। इसके अलावा भी मुख्यमंत्री कई अहम जानकारियां साझा की।
Flood control department board जो है उस बोर्ड की 53वीं मीटिंग थी और इस 53वीं मीटिंग में इस अगले वर्ष में जो भी कुछ बाढ़ को नियंत्रण करने की दृष्टि से या सूखा राहत की दृष्टि से जो योजनाएं बनती हैं उनको आज फाइनल रूप दिया गया है। पहले कभी वर्ष में केवल एक मीटिंग मई के महीने में होती थी, लेकिन पिछले 4 वर्ष से हमने इसमें परिवर्तन करके 2 मीटिंग्स करने का प्रावधान किया कि एक जनवरी में होगी, दूसरी मई में होगी, ताकि जो प्रोजेक्ट्स जनवरी में विचार किए जाए उसकी समीक्षा दोबारा वर्षा काल से पहले मई में फिर से कर दी जाए। आज की इस मीटिंग में प्रदेश के अंदर बोर्ड के द्वारा कुल 320 नई योजनाओं को रखा था और बोर्ड में उन सबको पास कर दिया। 494 करोड़ की ये सब योजनाएं होंगी। 2021 का ये जो वर्ष गया है, इस वर्ष में वर्षा के दिनों में पहली बार यमुना के क्षेत्र में कोई बाढ़ नहीं आई है, वरना यमुना का क्षेत्र भी बाढ़ के द्वारा प्रभावित होता था। लेकिन सब योजनाएं पिछले वर्ष जो बनाई गई थी उसका उपयोग हुआ कि यमुना के किनारे कोई बाढ़ नहीं आई। हाँ, ये ठीक है कि भिवानी, रोहतक, झज्जर, हिसार और सोनीपत जैसे जिलों में भारी बारिश के कारण से निचले इलाकों के अंदर पानी रुका, काफी खड़ा हुआ, जिसके कारण से फसलों को नुकसान भी हुआ। बहुत एरिया ऐसा था जिसमें फसल की बुआई भी नहीं हो सकी। तो उसका रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने जो आकलन किया है सब गिरदावरी वगैरह करके, तो इस बार लगभग 650 करोड़ रुपए का ये मुआवजा दिया गया है, देना है अभी। हाँ, 650 करोड़ का अनुमान ये बना है, तो ये मुआवजा हमने अभी बांटना है। 1 लाख एकड़ भूमि का सुधार, वाटर लॉगिंग का समाप्त हो, ऐसी हमारी अगले वर्ष की एक योजना जो पहले हम घोषणा कर चुके हैं, तो उसके ऊपर हम काम करेंगे। इसके लिए हमने एक पोर्टल बनाया है कि जो किसान अपनी इस जमीन, खराब जमीन को ठीक करने के लिए अप्लाई करेंगे, उनकी भागीदारी के साथ थोड़ा 20% का राशि उनसे भी हम लेंगे, 80% राशि सरकार खर्च करेगी और उस ज़मीन को ठीक करेंगे ताकि वो ज़मीन की पैदावार साल में 2 बार अपनी कर सके और उसका वो लाभ कमा सके। जितने भी बड़े प्रोजेक्ट्स हमारे चल रहे हैं पूरे प्रदेश में, सभी विभागों के लगभग 100 के आसपास ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो 100 करोड़ रुपए से बड़ी राशि के प्रोजेक्ट हैं। अभी हर एक विभाग ने अपनी दी नहीं है जानकारी, लेकिन ये प्रोजेक्ट 100 से ऊपर ही होंगे। आज उसमें से 22 प्रोजेक्ट्स के ऊपर हमने जो है उसका रिव्यू किया है। उसमें मेडिकल कॉलेजेस भी थे, उसमें पब्लिक हेल्थ की कुछ योजनाएं थी, उसमें शिक्षा विभाग की योजनाएं थी, उसमें हेल्थ डिपार्टमेंट की योजनाएं थी। अलग अलग 6 विभागों की योजनाओं के ऊपर हमने समीक्षा की है और आगे आने वाले समय में टाइम बाउंड तरीके से वो काम पूरे हों, ऐसा सबको निर्देश दिया गया है। कोई व्यवधान, कोई कठिनाई उसमें है तो उसकी भी जानकारी ली गई है, ताकि कई बार आपस में विभागों का, 2-3 विभागों का मिल करके कोऑर्डिनेशन में जो कमी रहती है उसको दूर करने के लिए कहा गया है। और इसी प्रकार से हर महीने इन बड़ी योजनाओं के ऊपर समीक्षा की जाएगी ताकि इसमें गति दी जा सके। कारण 2 वर्ष पिछले जो कोविड के निकले हैं, इसके कारण से भी योजनाओं में देरी हुई है, लेकिन अब मैं समझता हूं कि ये कोविड वाला विषय अब समाप्त होगा तो इसमें गति आएगी और सब प्रोजेक्ट्स आगे निश्चित समय पर पूरे होंगे। प्रसन्नता की बात है कि हमारी हरियाणा की झांकी इस बार 5 साल के बाद, शायद पिछली 2017 में एक झांकी निकली थी, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को लेकर के स्वीकृत हुई थी। और चयन जो समिति होती है वो हर बार प्रदेशों की झांकियों का थीम ये स्वीकार करते हैं, तब परमिशन मिलती है। इस बार मुझे खुशी है कि हमारी हरियाणा की झांकी 26 जनवरी के इस प्रदर्शन में शामिल होगी, जिसमें हरियाणा का जो खेलों में प्रदर्शन है, एक अच्छा प्रदर्शन हमने किया है, चाहे वो ओलंपिक गेम्स हो चाहे पैरा ओलंपिक्स हो, उसके कारण से सभी खिलाड़ी उस झांकी में रहेंगे और न केवल देश को बल्कि दुनिया को जो हम बताना चाहते हैं कि हरियाणा जो है वो खेलों का हब है और खेलों के कारण से इतना बड़ा जो प्रदर्शन कर रहे हैं उसका 26 जनवरी जैसे उत्सव के ऊपर हमारा एक प्रदर्शन हो, तो इसमें हरियाणा वासी बहुत प्रसन्न है, खुश हैं और एक अच्छा मौका हमको ये मिला है इस बार। के पीछे एक प्री बजट मीटिंग केंद्रीय वित्त मंत्री के साथ हमारी हुई है। बहुत से विषय, बहुत से सुझाव हमने दिए हैं, लेकिन बजट तो जब बन जाता है, जब कोई चीज़ घोषणा होती है तभी उसको फाइनल मानना चाहिए। हमने अपनी ओर से बजट को कैसे बढ़िया बनाया जाए, कैसे उसमें किस किस विभाग के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाए, और हमने 5,000 करोड़ रुपया हमको इंफ्रास्ट्रक्चर के नाते से और मिलना चाहिए, खास करके NCR area के अंदर बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स हमारे बन रहे हैं, हमने मांग रखी है। अब केंद्रीय बजट जब घोषित होगा तब उसमें से पता लगेगा। हमने भी अपनी बजट की तैयारी, क्योंकि जनवरी फरवरी के अंदर 2 महीने ऐसे होते हैं जो बजट की तैयारी करनी होती है, उसका हम विधायकों को पत्र भी लिख रहे हैं, सांसदों को भी पत्र लिख रहे हैं कि कोई उनके अगर उत्तर हमको यानी सुझाव मिलेंगे, उन सुझाव को हम इनकॉर्पोरेट करेंगे और निश्चित ही एक अच्छा बजट अगली बार हम लेकर के आएंगे।
बैठक की बड़ी बातें, 320 योजनाओं को मंजूरी दी गई और योजनाओं पर 494 करोड़ का खर्च किया जाएगा। पानी की रीयूज पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। तो बैठक की बड़ी बातों में से ये भी बात थी। और भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, दादरी में पानी की कमी, चारों जिलों में पानी के लिए दरअसल योजना का इस्तेमाल किया जाएगा। 221 करोड़ रुपए की योजना बनाई गई है। कई जिलों में जलभराव से फसलों का आंकलन खराब, 650 करोड़ रुपए मुआवजे का आंकलन हुआ है। जल्द ही खराब फसलों का मुआवजा किसानों को दिया जाएगा। कृषि योग्य भूमि पर जलभराव होने पर पोर्टल पर आवेदन कर सकते हैं। योजना पर 80% सरकार खर्च करेगी और 20% किसानों। हिसार बरवाला में जन स्वास्थ्य विभाग की 2 योजना को मंजूरी।